कंपनी अंकेशक की नियुक्ति, appointment of company auditor. Company अंकेशक की नियुक्ति कंपनी अधिनियम 2013 व चार्टर्ड अकाउंटेंट्स अधिनियम 1949 में दिए गए प्रावधानों के अनुसार एक सीए ही अंकेशक के रूप में नियुक्ति के लिए योग्य माना जाता है। अधिनियम में यह भी प्रावधान है कि the Institute of Chartered Accountant of India ICAI का कोई भी सदस्य अंकेशक के रूप में कार्य करने का अधिकारी नहीं होगा, जब तक कि उसने आईसीएआई की काउंसिल से प्रैक्टिस करने का प्रमाण पत्र प्राप्त न कर लिया हो। इस प्रकार एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस ही फाइनेंशियल ऑडिटर के रूप में नियुक्त किया जा सकता है और इसको ही स्टैट्यूटरी ऑडिटर भी कहते हैं। कंपनी अधिनियम 2013 के सेक्शन 139 के अनुसार कंपनी अंकेशक की नियुक्ति विभिन्न परिस्थितियों में की जा सकती है, कंपनी के संचालकों के द्वारा, कंपनी के अंशधारियों द्वारा और केंद्रीय सरकार द्वारा। कंपनी के संचालकों द्वारा नियुक्ति। कंपनी के संचालकों के द्वारा इन परिस्थितियों में अंकेशक की नियुक्ति की जा सकती है। पहला है प्रथम अंकेशक की नियुक्ति। सेक्शन 139 सब सेक्शन 1 के अनुसार कंपनी के रजिस्ट्रेशन की तिथि के एक महीने के भीतर संचालक मंडल द्वारा प्रथम अंकेशक की नियुक्ति की जाती है। यह नियुक्ति प्रथम वार्षिक साधारण सभा के अंतिम दिन तक जारी रहती है। यदि संचालक मंडल प्रथम अंकेशक की नियुक्ति करने में समर्थ नहीं रहता है तो कंपनी रजिस्ट्रेशन की तिथि के तीन महीने के भीतर साधारण सभा में ऐसे अंकेशक की नियुक्ति की जाती है। इस धारा के मुख्य प्रावधान इस प्रकार हैं। संचालक मंडल द्वारा नियुक्त किए गए अंकेशक को कंपनी साधारण सभा में हटा सकती है और किसी अन्य अंकेशक को नियुक्त कर सकती है। किसी अंकेशक को इस आधार पर अंकेशक नियुक्त नहीं किया जा सकता है क्योंकि उसका नाम अंतर्नियमों में वर्णित है। कंपनी का प्रथम अंकेशक की नियुक्ति के संबंध में सूचना भेजने का दायित्व नहीं है। प्रथम अंकेशक का यह कर्तव्य नहीं है कि वह कंपनी रजिस्ट्रार को अपनी नियुक्ति की स्वीकृति या अस्वीकृति की सूचना भेजे। और सभा का आशय साधारण सभा से है, न कि वार्षिक साधारण सभा से।
कंपनी के संचालकों के द्वारा नियुक्ति के लिए दूसरी अवस्था है आकस्मिक रिक्त स्थान की पूर्ति। सामान्यतया रिक्त का अभिप्राय कोई अंकेशक जिसकी नियुक्ति वैधानिक रूप से की गई हो और उसने उस नियुक्त नियुक्ति को स्वीकार करने के पश्चात किसी कारण से कार्य करने से मना कर दिया हो तो इस प्रकार की रिक्ति आकस्मिक रिक्ति कहलाती है। यह रिक्ति अंकेशक की मृत्यु, पद त्यागने, अयोग्यता या अंकेशक फर्म के समापन आदि कारणों से हो सकती है। ऐसी दशा में संचालकों को अधिकार है कि वे अंकेशक के आकस्मिक रिक्त स्थान यानी कैजुअल वैकेंसी को पूरा करें। इस प्रकार से नियुक्त किया गया अंकेशक अगली वार्षिक साधारण सभा तक कार्य करेगा। यदि यह स्थान किसी अंकेशक के त्याग या इस्तीफे के कारण रिक्त हुआ हो तो उसकी पूर्ति संचालकों द्वारा नहीं की जाएगी, कंपनी उसे अपनी साधारण सभा में पूरा कर सकती है। कंपनी के अंशधारियों द्वारा नियुक्ति, appointment of auditors by share holders. Company अधिनियम की धारा 139 के अंतर्गत कंपनी के अंशधारियों द्वारा अंकेशक की नियुक्ति की जाती है। प्रथम नियुक्ति सेक्शन 139(1 के अनुसार यदि संचालक कंपनी के रजिस्ट्रेशन के पश्चात एक महीने के भीतर प्रथम अंकेशक की नियुक्ति नहीं करते हैं तो अंशधारियों द्वारा वार्षिक साधारण सभा में प्रथम अंकेशक की नियुक्ति की जाएगी। इस प्रकार से नियुक्त अंकेशक आगामी पाँच वार्षिक साधारण सभा की कार्य समाप्ति तक कार्य करेंगे। नियमित नियुक्ति अथवा पुनर्नियुक्ति। सेक्शन 139(1 के अनुसार प्रत्येक कंपनी वार्षिक साधारण सभा में आगामी पाँच वार्षिक साधारण सभा के लिए कंपनी अंकेशक की नियुक्ति करती है। ऐसी नियुक्ति साधारण सभा के समाप्ति के दिन से आगामी पाँच साधारण सभा के अंत तक जारी रहती है। इस अवधि की समाप्ति पर ऐसा अंकेशक अवकाश निर्वर्तमान अंकेशक कहलाता है। इसे साधारण सभा में पुनर्नियुक्त किया जा सकता है अथवा उसके स्थान पर अन्य व्यक्ति की नियुक्ति की जा सकती है। ऐसी दशा में कंपनी का यह कर्तव्य है कि नियुक्त किए गए व्यक्ति को उसकी नियुक्ति के दिन से 30 दिन के भीतर सूचना भेज दे। ध्यान रहे, वार्षिक साधारण सभा में नियुक्ति अथवा पुनर्नियुक्ति करने से पहले कंपनी को उस व्यक्ति से लिखित में यह प्राप्त करना आवश्यक है कि उसकी अंकेशक के रूप में नियुक्ति अथवा पुनर्नियुक्ति की दशा में कंपनी अधिनियम की धारा 139 में उल्लेखित अंकेक्षण की उच्चतम सीमा का किसी प्रकार से उल्लंघन नहीं हुआ है।
कंपनी अधिनियम की धारा 139 के अंतर्गत चार्टेड अकाउंटेंट अथवा उसकी फर्म द्वारा एक समय में किए जाने वाले अंकेषणों की अधिकतम सीमा इस प्रकार है। ऐसी कंपनियाँ जिनकी पेडअप शेयर कैपिटल 25 लाख रुपए से कम है, अधिकतम 20 कंपनियों का अंकेषण। ऐसी कंपनियाँ जिनकी पेडअप कैपिटल 25 लाख रुपए या इससे ज़्यादा है तो अधिकतम सीमा 20 अंकेषण की है, परंतु उसमें 10 अंकेषण 25 लाख से कम प्रदत्त पूंजी वाली कंपनियों में होने आवश्यक हैं। सीमित कंपनियों एवं निजी कंपनियों के अंकेषणों को अंकेषणों की निर्दिष्ट संख्या की गणना में नहीं गिना जाता है। फर्म की दशा में साझेदार जो चार्टेड अकाउंटेंट हैं, उनके लिए 20 अंकेषण के हिसाब से यह सीमा पृथक पृथक मानी जाती है। यदि एक फर्म का साझेदार किसी अन्य फर्म में भी साझेदार है तो उस संबंध में उन फर्मों द्वारा स्वीकार किए गए अंकेषणों की संख्या 20 से अधिक नहीं होगी। एक व्यक्ति अथवा फर्म संयुक्त अंकेशक के रूप में। ऐसी कंपनी अंकेषण के लिए जो एक व्यक्ति या फर्म संयुक्त अंकेषण के रूप में स्वीकार करता है, वे भी 20 की संख्या में सम्मिलित किए जाएँगे। अंकेशक से प्रमाण पत्र प्राप्त करना। यह सुनिश्चित करने के लिए कि इन प्रावधानों का पालन किया जा रहा है अथवा नहीं, प्रत्येक अंकेशक से साधारण सभा में नियुक्त करते समय यह प्रमाण पत्र प्राप्त करना आवश्यक है, जिससे कि यह ज्ञात हो जाए कि उसने जो अंकेषण स्वीकार किए हैं वो उपयुक्त सीमा में हैं। तीसरा है अंशधारियों द्वारा विशेष प्रस्ताव द्वारा नियुक्ति। कंपनी अधिनियम के सेक्शन 139 के अनुसार कंपनी अंकेशक की नियुक्ति सामान्यतया वार्षिक साधारण सभा में सामान्य प्रस्ताव से ही की जाती है, परंतु कुछ विशेष परिस्थितियों में विशेष प्रस्ताव द्वारा नियुक्ति की जाती है, जब एक सार्वजनिक वित्तीय संस्थान अथवा सरकारी कंपनी अथवा केंद्रीय सरकार अथवा राज्य सरकार या ऐसी वित्तीय संस्था जो किसी प्रांतीय या राज्य अधिनियम के अंतर्गत स्थापित हुई हो या जिसमें सरकार के इक्यावन प्रतिशत स्वामित्व हो, एक राष्ट्रीय बैंक अथवा बीमा कंपनी जो सामान्य बीमा करती हो, इनके द्वारा प्रार्थित अंश पूंजी का कम से कम 25 प्रतिशत पृथक रूप से या सम्मिलित रूप से एक कंपनी के पास हो, तो यहाँ पर पुनर्नियुक्ति विशेष प्रस्ताव के द्वारा होगी।
अवकाश ग्रहण करने वाले अंक, अंकेशक की पुनर्नियुक्ति। कंपनी अधिनियम की धारा वन थर्टी नाइन के अंतर्गत वार्षिक साधारण सभा में अवकाश ग्रहण करने वाले अंकेशक की पुनर्नियुक्ति अनिवार्य है, परंतु अपवाद के रूप में यदि अवकाश ग्रहण करने वाला अंकेशक पुनर्नियुक्ति के अयोग्य हो या उसने अनिच्छा प्रकट कर दी हो, साधारण सभा में अवकाश ग्रहण करने वाले अंकेशक के स्थान पर किसी अन्य व्यक्ति की नियुक्ति के लिए प्रस्ताव पारित कर लिया हो या अवकाश ग्रहण करने वाले के स्थान पर किसी अन्य की नियुक्ति का नोटिस दे दिया गया हो तो ऐसी अवस्था में अंकेशक की पुनर्नियुक्ति, अनिवार्य पुनर्नियुक्ति नहीं होगी। अंकेशक के द्वारा त्याग पत्र देने पर। यदि अंकेशक का स्थान उसके त्यागपत्र देने के कारण रिक्त हुआ है तो इसकी पूर्ति साधारण सभा में सदस्यों द्वारा की जाती है। ऐसा नियुक्त अंकेशक आगामी वार्षिक साधारण सभा की समाप्ति तक अपने पद पर बना रह सकता है। अंकेशक के द्वारा अवकाश ग्रहण करने पर यदि वार्षिक साधारण सभा में सदस्य उसे हटाना चाहते हैं तो उसके स्थान पर किसी अन्य व्यक्ति को अंकेशक नियुक्त करना हो तो वह ऐसा कर सकते हैं और इसके लिए उनको सेक्शन 140 में जो नियम दिए हुए हैं उनका पालन करना होगा। केंद्रीय सरकार द्वारा नियुक्ति। यदि कम, कंपनी साधारण सभा में किसी अंकेशक को न तो नियुक्त करती है न ही पुनर्नियुक्त करती है तो केंद्रीय सरकार द्वारा अंकेशक की नियुक्ति की जाएगी। अतः केंद्रीय सरकार अंकेशक की नियुक्ति इन परिस्थितियों में कर सकती है। गैर सरकारी कंपनियों में गैर सरकारी कंपनियों में अंकेशक की नियुक्ति वार्षिक साधारण सभा में सदस्यों द्वारा की जाती है। यदि सदस्य नियुक्ति करने में असमर्थ हैं तो सेक्शन 139 सिक्स के अनुसार केंद्रीय सरकार ही अंकेशक की नियुक्ति करेगी। अतः कंपनी की साधारण सभा होने की तिथि से सात दिन के भीतर इस आशय की सूचना केंद्रीय सरकार के पास भेजनी होगी। यदि कंपनी ऐसी सूचना नहीं भेजती है तो कंपनी एवं कंपनी का प्रत्येक अधिकारी जो सूचना न भेजने के लिए दोषी है, उन पर पाँच हज़ार रुपये तक का आर्थिक दंड लगाया जा सकता है। सरकारी कंपनियों की दशा में सेक्शन 139 फाइव के अनुसार सरकारी कंपनियों के लिए विशेष आयोजन किया गया है। इन कंपनियों में अंकेशक केंद्रीय सरकार द्वारा Comptroller and Auditor General of India की सलाह से नियुक्त या पुनर्नियुक्त किए जाएँगे।
तीसरा, सरकारी स्वामित्व अथवा नियंत्रण वाली कंपनियों में। कंपनी अधिनियम के सेक्शन 139 के अनुसार ऐसी कंपनियाँ जिनकी पेडअप शेयर कैपिटल का कम से कम 51 परसेंट भाग निम्न में से किसी के पास हो तो अंकेशक की नियुक्ति सरकारी कंपनियों की तरह ही कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की सलाह से केंद्र सरकार करेगी। 51 परसेंट से अधिक भाग वाली संस्थाएँ ये है, केंद्रीय सरकार या एक या एक से अधिक सरकारी कंपनियाँ, किस राज्य सरकार, सरकारें या एक से अधिक कंपनियाँ, केंद्रीय सरकार, एक या एक से अधिक राज्य सरकार या एक या एक से अधिक सरकारी कंपनियाँ, केंद्रीय सरकार या एक या एक से अधिक केंद्रीय सरकार के स्वामित्व वाली अथवा नियंत्रित निगम, केंद्रीय सरकार, एक या एक से अधिक राज्य सरकार एवं केंद्रीय सरकार के स्वामित्व अथवा नियंत्रित एक या एक से अधिक निगम, केंद्रीय सरकार अथवा राज्य सरकार के स्वामित्व अथवा नियंत्रित एक या एक से अधिक निगम या एक से एक अधिक सरकारी कंपनियाँ। विशेष अंकेशकों की नियुक्ति। सेक्शन 148 के अनुसार केंद्रीय सरकार निम्न परिस्थितियों में किसी भी कंपनी का विशेष अंकेक्षण कराने के लिए विशेष अंकेशक लगा सकती है। यदि किसी कंपनी का कार्य शुद्ध व्यावसायिक सिद्धांतों एवं उचित व्यापारिक परंपराओं के अनुसार नहीं चलाया जा रहा हो, यदि किसी कंपनी का प्रबंध इस प्रकार किया जा रहा हो जिससे उस कंपनी से संबंधित व्यापार, उद्योग एवं व्यवसाय का गंभीर अहित होने का खतरा पैदा हो, या किसी कंपनी की आर्थिक स्थिति इतनी बिगड़ गई हो कि उसकी शोधन क्षमता को खतरा पैदा हो गया हो, ऐसी अवस्था में केंद्रीय सरकार किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट अथवा कंपनी के अंकेशक को विशेष अंकेशक नियुक्त कर सकती है और ऐसी संस्था का विशेष अंकेक्षण करवा सकती है। धन्यवाद।